नमस्कार आप सुन रहे हैं रेडियो सेंट्रल न्यूज मैं हूँ वर्षा और अब खबरें विस्तार से जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों के साथ मुकाबला करते हुए अपने प्राणों का बलिदान देने वाले जिले के शहीद जबर सिंग को आज पूरे राज के सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी गई शहीद जबर सिंग को उनके पुत्र हर्षित ने मुखागनी दी सहरनपूर के पुलिस अधिक्षक प्रवर्परताप सेंग ने बताया कि शहिद सिंग को उत्तर प्रदेश के आईश, मंत्री डॉक्टर धर्म सिंग स्यानी विधायक कवर ब्रजेश सिंग, प्रदीप चौदर सहिद मंडला युक्ट सीपी त्रिपाठी, डि आईजी शर्ट स संचान सहिद विभिन संगठनों से जुड़े प्रतिनीदियों ने श्रदांजली अर्पित की, उन्होंने बताया कि सहरनपूर के जिलादिकारी आलोक कुमार ने शहिद जबर सिंग की पतनी सवीता को 25 लाख रुपे की आर्थिक सहायता राशी का चेक दिया, सीहं के संस्थानों को जोड़ा गया है, इससे देश में नवाचार की संस्क्रिती पैदा होगी, यह बात मानफ संसाधन विकास मंतरी प्रकाश जावेडकर ने अखिल भारतिय तकनीकी शिक्षा परिशद में आयोजित समारों में अपने वीडियो संदेश में कही, जावेडकर ने वीडियो संदेश के जरिये, भारतिय नवाचार परिशद का उदघाटन करते हुए कहा कि देश में नवाचार एवं शोध कारियों का विकास इसलिए नहीं हुआ, क्योंकि शोध संस्थान अलग स्थापित किये गए हैं और विश्विद्याले अलग स्थापित हुए, यह के लिए अटल टैंकरिंग लैब खोले गए और अब तक 3000 ऐसे लैब खोले जा चुके हैं। पैसा नहीं हैं। लेकिन आज भी मोधी किसानों के दुर्भागे का मजाख उडाते हैं। अब उनका क्रिशिमंत्राले भी कहता है कि नोटबंदी से किसानों की कमा तूट गई है। कॉंग्रेस अधेक्ष ने जो खबर शेर की है उसके मताबित पृत मंत्राले से संबंदित स्थाई संसदी समिती को सौपी रिपोर्ट में एक रिशिमंत्राले ने कहा कि नोटबंदी का किसानों पर बुरा असर पड़ा है। नोटबंदी के बाद नक्तिकी कमी आ गई है जिससे किसान रवी और खरीफ की फसल के लिए बीच खाद नहीं खरीच सके। उधर प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी ने मध्यपरदेश में चुनाव प्रचार के दरान कहा कि देश में ब्रश्टाचार के दीमक को साफ करने के लिए बैंकिंग प्रणाली में पैसा वापस लाने के लिए नोटबंदी जैसी कडवी दवा का उपयोग करना जरूरी दूसरी वरियता प्रापसान अनेवाल ने डेड़ लाख डॉलर की इनामी राशिवाली सैद मोदी अंतराष्टे बैडमिंटन चैंपिंशिप में शांदार आगास करते हुए महिला एकल में कमजोर प्रतिदवंदी मौरिशेस की काटे फूकूने को असानी से हरा दिया वही पूरिश एकल में चौथे नंबर के साही प्रनीत ने रूस के सरजी सरिंथ को मातर 27 मिनट में धूल चटा दी बाबू बनार सिदास बैडमिंटन अकादमी के कोट नंबर दो में टूर्नमेंट में दूसरी वरियत सान्या ने तेज समैश का काटे फूक के पास कोई नहीं था भारती शटलर का दावा प्रतिद्वंदी इसकदर हावी था कि खेल के दौरान कम से कम आठ बार फिसल कर गिरी दूसरे गेम में भारत की स्टार शटलर मैच खतम करने की जल्दी में दिखाई दी और उन्होंने मातर 30 मिनट में खेल के काटे को 21-10 से चित कर दिया फिल हाल इस न्यूस बुलेटेन में इतना ही देश विदेश की तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए सुनते रहिए रेडियो सेंट्रल न्यूस धन्यावाद